DigiForTech YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं, नोटिफिकेशन आइकन क्लिक करें। आप में से मेरे 99.6% जो यूज़र हैं वो बिना सब्सक्राइब किए मेरे चैनल के वीडियोस को देखते हैं। प्लीज़ ऐसा ना करें, क्योंकि मुझे अपने चैनल को मोनेटाइज करने में आप सभी की हेल्प की ज़रूरत है। आप ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके देखें, क्योंकि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है और पूरी कंटेंट को देखें, स्किप ना करें, जिससे कि मैं अपनी वॉच आवर भी इंक्रीज़ कर पाऊँ। मेरे चैनल पे केवल सब्सक्राइब्ड यूज़र है 0.4% और नॉन सब्सक्राइब्ड है 99.6%। अगेन मैं आपसे हम्बल रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करके ही वीडियोस देखें और वो भी पूरी वीडियोस देखें। आपको मेरे चैनल DigiForTech पे बहुत सारे इंफॉर्मेशंस मिल जाएंगे, जैसे कि आप मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट की मदद से अपनी ज़रूरत के सारे वीडियोस देख सकते हैं। मैं अच्छे कंटेंट्स जल्दी से अपडेट करते रहता हूं जो भी मार्केट पे नया आता है। साथ में आपको इंफॉर्मेटिव वीडियोस देता हूं जितनी अच्छी डिटेलिंग के साथ दे सकूं। और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको सभी चीज़ें हिंदी पे अच्छी सी डिटेल्स पे मिलती हैं। साथ में आप मुझे telegram पे, twitter पे, pinterest पे, instagram पे, reddit पे, tumblr पे, facebook पे, सभी जगहों पे फॉलो कर लीजिए। मैसेज कर सकते हैं आप मुझे सब जगह पे। आपका कोई भी डाउट होगा मैं सॉल्व करने के लिए ज़रूर कोशिश करूंगा। साथ में आप मेरे चैनल को प्लीज़ अगेन रिक्वेस्ट कर रहा हूं मैं, सब्सक्राइब जरूर।
आज मैं आपको BlissRom का रिव्यू देने वाला हूं जो मैंने लोड किया है Redmi Note 4, जिसका कोड नेम मिडो है। अब आगे बढ़ते हैं, BlissRom वर्जन 14 मैं रिव्यू कर रहा हूं। कोड नेम आप दे सकते हैं डिवाइस का मिडो। बिल्ड टाइप अनऑफिशियल है, जी ऐप वाला वेरिएंट है ये। अब आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले ये इसका डिफॉल्ट वॉलपेपर है जिसपे आप देख सकते हैं आपको कैसा लुक मिलता है। लुक काफी अच्छा है। लेफ्ट साइड पे आपको कुछ नहीं मिलता है, देखिए मैं लेफ्ट साइड कर रहा हूँ कुछ नहीं आ रहा है। राइट साइड में जो आप ऐप इंस्टॉल करेंगे वो आपको मिल जाएगा। स्वाइप डाउन करने के बाद आपको ये क्विक टाइल्स मिलेगा। कम लग रहा है तो आप यहाँ पर जाके अपने अकॉर्डिंग और ऐड कर सकते हैं अपने जरूरत के हिसाब से। अब चलते हैं स्वाइप अप करने के बाद आप देख सकते हैं प्री इंस्टॉल ऐप कितने ज्यादा लोड होके आए हैं। ये चीज मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया है, क्योंकि किसी भी कस्टमरों पे अगर आप इतने सारे ऐप प्री इंस्टॉल करके देंगे तो कस्टम और स्टॉक पे डिफरेंस क्या रह गया। तो आपको ये सब ऐप प्री इंस्टॉल मिलेंगे। केवल मैंने जी कैम लोड किया है, बाकी सब पहले से लोड होके आया है। तो चलिए अब हम अपने रिव्यू स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डायल पे जाके देखेंगे कि डायल पे कॉल रिकॉर्डिंग हमको मिलता है कि नहीं। तो देखिए मैं 198 में कॉल कर चुका हूं, कॉल कनेक्ट हो गया और हमें कोई भी कॉल रिकॉर्डिंग नहीं मिल रहा है। ये भी बेकार बात है।
आगे चलते हैं। अब मैं आपको प्ले स्टोर का सर्टिफिकेशन चेक करके बता देता हूं क्या ये सर्टिफाइड है कि नहीं। तो अब हम यहाँ जाएंगे सेटिंग्स पे, उसके बाद अबाउट पे जाएंगे। अब आप स्क्रॉल करके देखिए डिवाइस इज नॉट सर्टिफाइड, ये भी बेकार चीज है। मतलब इसके लिए अब आपको बैंकिंग ऐप चलाने के लिए अब आपको मैजिक डिस्क ऐप के थ्रू वेरीफाई करके बैंक ऐप को यूज करना पड़ेगा, थोड़ा सा प्रोसेस करना पड़ेगा, तब आप बैंकिंग ऐप चला पाएंगे। अब आगे बढ़ा जाए, इस पे सीधा कैमरा रिव्यू पे आते हैं। कैमरा रिव्यू पे मैं जी कैम गो से चालू करता हूं। जी कैम गो मैंने ओपन किया है और सबसे पहले मैं आपको सेटिंग्स दिखा देता हूं। देखिए जी कैम गो पे आपको इस टाइप के सेटिंग्स मिलते हैं जिसे हम बैक करेंगे। इसके बाद अब आप देख सकते हैं फोटो मोड है, पोर्ट्रेट मोड आपको मिल, पोर्ट्रेट मोड आपको मिल जाता है जिसपे आप थोड़ी सी फोटो और इम्प्रूव कर सकते हैं। वीडियो मोड आपको मिल जाएगा, साथ में ट्रांसलेट का भी फीचर मिलता है कैमरे के अंदर ही। इस कैमरे में ज्यादा कुछ बताने के लिए नहीं है, बट ये दिखाना था कि कैमरा वर्क करता है। अब हम चलते हैं अपने अगले कैमरा ऐप में जो फुल जी कैम है। देखिए ये फुल साइज वाला जी कैम है। इसमें स्वाइप डाउन करके मैं सबसे पहले सेटिंग्स पे अबाउट आपको चेक करवा देता हूं कि मैं कौन से वर्जन पे इसे रिव्यू कर रहा हूं। तो आप देख सकते हैं 8.1.101 वाला लेटेस्ट वर्जन मैं रिव्यू कर रहा हूं। बैक चलते हैं। इसके बाद अब आप देखिए कैमरा सेगमेंट पे आपको वन एक्स टू एक्स जूम का सपोर्ट मिलता है। स्वाइप डाउन करने से आपको गूगल का ऑटो वाइट बैलेंस का सपोर्ट मिलेगा। पोर्ट्रेट मोड पे भी आपको वन एक्स टू एक्स का जूम मिल रहा है। अब आप स्वाइप डाउन करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं फेस रिटचिंग का फीचर मिल गया है, जिसे आप सभी ब्यूटी मोड के नाम से जानते हैं। नाइट साइट के अंदर भी आपको वन एक्स टू एक्स का जूम मिलता है। स्वाइप डाउन करने से एस्ट्रो फोटोग्राफी का भी सपोर्ट आपको मिल रहा है। अब चलते हैं इसके वीडियो सेगमेंट पे। वीडियो पे जाने के बाद आप देख सकते हैं वन एक्स टू एक्स का सपोर्ट है, slow motion, normal, time lapse सब चीज का सपोर्ट आपको मिल चुका है। स्वाइप डाउन करने से मैं बता देता हूं full H D sixty F P S पे आप काम कर सकते हैं, फोर के थर्टी एफ पी एस पे कर सकते हैं, क्योंकि यही इसके हार्डवेयर की मैक्सिमम लिमिट है। तो आप सभी फीचर्स आराम से यूज कर सकते हैं, सब आराम से काम कर रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ। अब मैं आपको इस रोम के फुल रिव्यू पे ले चलता हूं। सबसे पहले फुल रिव्यू पे जाने के लिए हमें फोन के सेटिंग्स पे चलना पड़ेगा। सेटिंग्स में जाने के बाद आप नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर जाएं, मोबाइल नेटवर्क पे जाएं, फिर आप देख सकते हैं वोल्टी इनेबल है और यहाँ पर वोल्टी का सिंबल भले नहीं आ रहा है बट वोल्टी इनेबल है, मैंने कॉल करके दिखाया है, जियो का सिम है। और इसके बाद वाईफाई कॉलिंग पे आप जाएंगे, यहाँ ऑन ऑफ रखें, कोई मतलब नहीं है। जैसे कि मैंने बताया है Redmi Note 4 पे तीन चीज आपको कभी भी नहीं मिलेगा, वो है डुअल फोर जी वोल्टी, फास्ट चार्जिंग और वाईफाई कॉलिंग, क्योंकि ये हार्डवेयर लेवल के हिसाब से डिसेबल है, इसे आप सॉफ्टवेयर से इनेबल नहीं कर सकते हैं। बैक चलते हैं। अब मैं आपको सेट, आ, दिखाता हूं अगला बैटरी सेगमेंट पे। आप देख सकते हैं यहाँ चार्जिंग लिखा हुआ है, मैंने चार्जर कनेक्ट किया है और बैटरी बैकअप ओके है, ज्यादा ग्रेट नहीं है, स्क्रैप भी नहीं है, ओके लेवल का है। चार्जिंग टेक्नोलॉजी स्लो है और आप एक चीज नोटिस करेंगे, देखिए चार्जिंग हो रहा है बट यहाँ पर charging LED notification light symbol work नहीं करता है इस रोम पे। तो ये एक प्रॉब्लम है कि एलईडी लाइट इस रोम पे काम नहीं करता है। आगे चलते हैं। इसके बाद आपको डिस्प्ले सेगमेंट पे मैं बता दूं, डिस्प्ले पे आपको again brightness, adaptive brightness, screen orientation, font size, PPI setting, tap to wake up, sleep, इस टाइप के फीचर्स मिलते हैं। मैं डार्क मोड आपको इनेबल करके दिखा देता हूं। देखिए डार्क मोड आपको इस टाइप से मिलता है। अब आप देखिए टाइल्स आपको इस ऐसा मिलेगा। लेफ्ट साइड में गूगल पेज है ही नहीं तो मैं दिखा नहीं सकता। राइट साइड पे आप देख सकते हैं प्री इंस्टॉल ऐप और ये सेटिंग्स मेनू आपको कुछ इस टाइप के डार्क मोड पे मिलेंगे। अब हम चलते हैं डार्क मोड पे ही वापस से और इस डार्क मोड को बंद कर दे। अब देखिए डार्क मोड से वापस आने के बाद हम डिस्प्ले से आगे बढ़ते हैं। साउंड सेगमेंट पे आपको कुछ खास नहीं मिलेगा। सबसे टॉप में केवल एक मी साउंड इनहेंसर मिल रहा है जो शाओमी पार्ट्स के, के नाम से भी आता है किसी किसी कस्टम रोम में, और स्टॉक रोम में भी मी साउंड इनहेंसर के नाम से ही आपको मिलता है। अब आगे चलते हैं, इस पे और भी कोई फैसिलिटीज नहीं है। एडवांस भी चलेंगे तो केवल बेसिक सेटिंग्स ही हैं। इस साउंड के आगे स्टोरेज पे हम जाएंगे तो स्टोरेज तो थोड़ी सी ज्यादा कंज्यूम किया है क्योंकि बहुत सारे प्री इंस्टॉल ऐप आ गए हैं इस पे, इस वजह से। अब आगे बढ़ते हैं, इस पे आपको सिक्योरिटी पे भी एक लॉस ये है कि आपको फेस लॉक नहीं मिलता है, ऐप लॉक नहीं मिलता है, केवल स्क्रीन लॉक, फिंगरप्रिंट और स्मार्ट लॉक मिल रहा है। बहुत सारे कस्टम रोम पे screen lock, fingerprint, face lock, app lock, smart lock सभी चीज मिलता है। तो इस चीज की कमी है इस रोम पे। आगे बढ़ा जाए एक्सेसिबिलिटी के अंदर अगेन आपको dark mode, magnification, colour correction, power button end call, live caption, normal caption, इस टाइप के सभी सपोर्ट्स आपको दिए गए हैं। और सभी कस्टम रोम्स पे जनरली आपको एक्सेसिबिलिटी के अंदर ही डार्क मोड का भी मेन्यू मिल जाता है ऑन ऑफ करने का, बट आपको यहाँ नहीं दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, डिजिटल वेलबींग अच्छे से काम कर रहा है, आप चाहें तो यूज कर सकते हैं, बट पर्सनली मैं इसे यूज नहीं करता हूं। आगे बढ़ा जाए सिस्टम सेगमेंट पे आपको जेस्चर पे अगर चले तो जेस्चर भी बहुत ही कम दिया गया है, केवल quick camera setup, three finger screenshot नहीं है, थ्री नेविगेशन जेस्चर का सेटिंग नहीं है, कुछ भी नहीं है इसमें। अब आगे बढ़ा जाए अबाउट सेगमेंट पे, जैसे कि मैंने आपको दिखा भी दिया है एंड्रॉइड 11 वाला 5 नवंबर 2020 का अपडेट है, प्ले स्टोर अपडेट है, एंड्रॉइड 11 कर्नल 3.18 है, वो भी अनऑफिशियल बिल्ड है। तो ओवरव्यू देखा जाए कुछ खास नहीं है। आपको अगर जस्ट ट्राई करना है कुछ दिनों के लिए तो आप इस रोम को ट्राई आउट कर सकते हैं। बाकी इसमें कोई भी वाव फैक्टर मुझे नहीं मिला कि मैं आपको रिकमेंडेड कर सकूं। लेफ्ट साइड कुछ नहीं है, राइट साइड पे इंस्टॉल ऐप आएंगे, स्वाइप डाउन आप क्विक टाइल्स मिलेगा, स्वाइप अप में ढेरों प्री इंस्टॉल ऐप है जैसे कि गूगल प्ले मूवी कोई यूज नहीं करता है। दो ब्राउजर आ गए हैं आपके पास, क्रोम और फायरफॉक्स, इसका भी कोई यूज नहीं है। तीन तीन कैमरा ऐप हो गया है, फाइल मैनेजर आपको दिया गया है, जी कैम, गूगल, पूरी भर दी गई है फोन को, है music app, updater, voice command, YouTube, सब कुछ प्री इंस्टॉल करके दिया गया है। स्टॉक रोम का मतलब होता है कस्टम रोम का केवल आपको लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच के साथ लेटेस्ट एंड्रॉइड, लेटेस्ट कर्नल का कॉम्बिनेशन करके एक रोम बनाया जाए, केवल प्ले स्टोर का अपडेट दिया जाए और बेसिक जो ऐप होते हैं जो आपको इन हाउस चाहिए ही चाहिए, जैसे कि डायलर चाहिए, टेक्स्ट एसएमएस चाहिए, कैलकुलेटर, कैलेंडर, जो एकदम इन हाउस कॉन्टैक्ट ऐप हो गया, क्लॉक हो गया, एकदम बेसिक जिसके बिना आपका काम ही रुकेगा, ऐसे ऐप की जरूरत होती है। बट खैर छोड़िए जो भी है, इस कस्टम रोम का यही रिव्यू है। फाइनली हाईलाइट कर देता हूं मैं, दिसंबर 2020 का सिक्योरिटी पैच है, 3.18 कर्नल है और Android 11 है। ब्लिज्म रोम का वर्जन 14.0 दिया गया है और अनऑफिशियल है, प्ले स्टोर सर्टिफाइड नहीं है, डायलर पे कॉल रिकॉर्डिंग नहीं मिलता है, जी कैम अच्छे से काम करता।
digi4T3ch यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं, नोटिफिकेशन आइकन क्लिक करें। आप में से मेरे 99.6% जो यूज़र हैं वो बिना सब्सक्राइब किए मेरे चैनल के वीडियोस को देखते हैं। प्लीज़ ऐसा ना करें, क्योंकि मुझे अपने चैनल को मोनेटाइज करने में आप सभी की हेल्प की ज़रूरत है। आप ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके देखें, क्योंकि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है और पूरी कंटेंट को देखें, स्किप ना करें, जिससे कि मैं अपनी वॉच आवर भी इंक्रीज़ कर पाऊँ। मेरे चैनल पे केवल सब्सक्राइब्ड यूज़र है 0.4% और नॉन सब्सक्राइब्ड है 99.6%। अगेन मैं आपसे हम्बल रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करके ही वीडियोस देखें और वो भी पूरी वीडियोस देखें। आपको मेरे चैनल digi4tech पे बहुत सारे इंफॉर्मेशंस मिल जाएंगे, जैसे कि आप मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट की मदद से अपनी ज़रूरत के सारे वीडियोस देख सकते हैं। मैं अच्छे कंटेंट्स जल्दी से अपडेट करते रहता हूं जो भी मार्केट पे नया आता है। साथ में आपको इंफॉर्मेटिव वीडियोस देता हूं जितनी अच्छी डिटेलिंग के साथ दे सकूं। और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको सभी चीज़ें हिंदी पे अच्छी सी डिटेल्स पे मिलती हैं। साथ में आप मुझे telegram पे, twitter पे, pinterest पे, instagram पे, reddit पे, tumblr पे, facebook पे, सभी जगहों पे फॉलो कर लीजिए। मैसेज कर सकते हैं आप मुझे सब जगह पे। आपका कोई भी डाउट होगा मैं सॉल्व करने के लिए ज़रूर कोशिश करूंगा। साथ में आप मेरे चैनल को प्लीज़ अगेन रिक्वेस्ट कर रहा हूं मैं, सब्सक्राइब जरूर।